नमस्ते में हूं सभागत आपका संभीत के जंकराती अज मैं हाजिर हूँ नए रेसिपी के साथ TOया मैं बनाने जा रही हूं सेवई और सेव की खी तो चलिए बनाना सुरू करते हैं देखते हैं इसको बनाना कैसे बनाते हैं और इसको बनाने के लिए क्या क्या सामागरी की आवश्कता है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं सामागरी में मैंने लिया है एक बड़ा एपल को जिसको मैं धो करके और इसका कदुकस कर ली हूँ यह एक बॉल यानि एक कटोरा मैं एपल यानि सेव को कदुकस करके रखी हूँ यह दो बड़ा चमच अमूल पावडर है और आधा कटोरी मैं सेवई ली हूँ यह सेवई और चीनी मैं आधा यानि चार चमच कर छोटे चमच से मैं ली हूँ अब इस और थोड़ी सी बादाम और चार इलाइची लिया है सबसे पहले मैं कडाही को गरम करने चड़ा हूँ एक बड़ा चमच मैं बटर ली हूँ इसको डाल लेंगी असे यह स्वह मैल्ट होने देते हैं इसे ज्यादा गरम नहीं करना है क्यूंकि बटर जू है वो काफी जल्दी जलने लगता है तो जैसे ही यह थोड़ा सा मेल्ट होगा न आसे आप चाहे तो इसमें घी का भी स्कमाल कर सकते हैं और मैं इसमें बटर का यूस तर रही है तो यह जैसे ही मिल्ट होगा, हम यह जो सेवा ही है इसको हम डाल रहेंगे, इसको ज्यादा देर नहीं, बस छोड़ा सा हमको इसको भूनना है, जोकि यह अल्रेडी भूना हुआ है, तो हम इसे थोड़ी देर के लिए बस भूनना है इसे, जब हलका सुना लगने लगेगा, त हम इसको निकाल लेंगे, इसे दो से तीन मिनट ह punya हम भूनेंगे, क्योंकि यह अगर भून हुआ हुआ नहीं रहाता तो, थोड़ा देर तक हम इसको भूनते, लेकिन हम इसे में भूना हुआ इस्तमाल कर रहे हैं, इसलोई हम इसे ज्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, धो мои मिनट हो गया अब हम इसको निकाल लेते हैं अब इसी कड़ाही में आधा चमच मैं और बटर डाल दूँगे बस बटर को हमको सिछ मेंट करना है यह जैसे ही मेंट होगा मैं जो सेव या एपल को जो मैं यह कदुगस करके रखी हूँ न उसको हम इसमें डाल करके भूनेंगे जैसे ही यह भूनने लगेगा तो मैंने तीन से चार जो इलाइची लिखी उसको बस ऐसे ही उसका कवर खोल करके साथ में हम इसमें लावड़न दूँगे मैंने चार छोटी इलाइची लिखी तो सभी को हम इसकर से डाल देंगे और हम इसको आपस चलाएंगे हमारा सेव देखे भून गया है बस इतना ही इसी स्टेश पर हमको बस जहरपा रेड होगा हम इसको अब इसी के साथ हम इसमें जो सेवाईया भून कर रखे ते उसको हम डाल देंगे अब दो बार चलाएंगे चलाने के बाद जो सुगर मैंने लिया था वह सुगर भी हम इसमें डाल देंगे आप अपने अंदाज अनुसार कम या ज्यादा अपने नीठा जितना रखना चाहते हैं उस अनुसार आप इसमें डाल सकते हैं तो मुझे कमी मीठा पसंदे जैसे ऴंने लगेगा आप मैं जो दो बड़े चमफ अमंच पर लिथी उसको मैं डाल देंगे अब अब हम इसमें दो बड़े चमफ दूद की मलाय जो है पासे मिल्ट हो गया है तब हम इसमें दो हम चला लूँट जब यह अच्छे से मेल्ट हो जाया ना देखें यह मेल्ट हो गया है तब हम इसमें दो कटोरी मिल्क मैंने इसी कटोरी से नाप करके लिए है मेजर्मेंट में तो हम इसको डाउ देंगे अब हम इसको दिनी आच में ही ज्यादा पेज नहीं करना है मीडियम आच में ही हम इसको थोड़ी देर के लिए पताएंगे देखिया हमारा मिल्क गाढ़ा हो गया है और यह अच्छे से अब ये शेववई ऑपल की खीर बनकर तैयार है तो चलिए अब हम इसको आपको सर्व करके दिखाते हैं देखिये फ्रेंड एपल और सेवई की खीर बनकर तैयार है अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आरी हो तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं हमारे वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और हाँ बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूले ताकि हमारे आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसेपी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद